हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से वेलकम है। और आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि अभी हमारे यहाँ पे थोड़ा सा मौसम चेंज हो रहा है हर एक जगह पे इंडिया पे, और अभी गर्मियों के पौधों का अभी सीज़न आने वाला है जिसमें हम बहुत सारे पौधे लगा सकते हैं बीज से। आज आपको कुछ पौधों के मैं नाम बताऊंगा जो मेरे हिसाब से बहुत ही ईजी टू ग्रो हैं और सबसे ज़्यादा सेलिंग होती है उनकी नर्सरीज़ में। सबसे पहले दोस्तों हमारे पास जो पौधा है इसका नाम है Zinnia. Zinnia दोस्तों एक ऐसा पौधा है जैसे हम पेटूनिया को विंटर में मानते हैं ऐसे ही Zinnia है। Zinnia के बिना समर अधूरा रहता है। इसमें इतने बढ़िया फूल आते हैं और आपको वैरायटीज़ इसमें बहुत ज़्यादा मिल जाती हैं। Zinnia को लगाने का एक और फ़ायदा है कि पूरी तेज़ से तेज़ धूप भी झेल लेता है। अगर आप जून जुलाई में आपके यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो याद रखिएगा Zinnia का पौधा ज़रूर लेकर आएँ क्योंकि इसके जो ब्राइट कलर्स हैं गर्मी में बहुत बढ़िया लगते हैं। सिर्फ एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है जब भी आप इस पौधे को लगाते हैं कि पानी की कमी ना होने दें, जिसके कारण क्या होता है डिहाइड्रेशन रूट्स की हो जाती है और पत्ते थोड़े से पीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। अगर दोस्तों ऐसे ही आप बीज लेना चाहते हो, आप गार्डन दोस्त की वेबसाइट आप जरूर विजिट करें। जैसे आप सभी इस वीडियो में पौधे देखेंगे, सभी के बीज मैंने इसी वेबसाइट से लास्ट ईयर खरीदे थे और इस ईयर भी मैं लगाऊंगा। तो आपको कोई भी इंपोर्टेड सीड्स चाहिए यू कैन विजिट. और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है गोनफेराना। गोनफेराना भी दोस्तों बहुत अच्छा पौधा है। पहले मैं इसको पसंद नहीं करता था क्योंकि मैंने कभी लगाया नहीं था, मैंने वीडियोस में देखा था। पर अगर आप इसको एक्चुअल में लगाओगे, इसके छोटे छोटे फूल इतने ज़्यादा एक टाइम पे हो जाते हैं और दवार्फ हाइट पे, तो बहुत बढ़िया ये पौधा लगता है। इस बार मैं इसके ज़्यादा पौधे लगाऊंगा। और इसकी जो फ्लावरिंग है दोस्तों बहुत ज़्यादा समय के लिए खिलती रहती है। ऐसा नहीं कि आज खिल गई कल ख़राब हो जाएगी। दस पंद्रह दिनों के लिए इसका एक फूल कम से कम निकाल जाता है और बहुत बढ़िया तरीके से छोटे पॉट्स में चार या पाँच इंच के गमले में भी ये लगने के लिए बहुत बढ़िया पौधे माने जाते हैं। इसमें ना कोई बीमारी लगती है ना कोई एफिड अटैक होता है। तो समर में तो मैं आपको कहूँगा हार्डी प्लांट अगर हम बात करें तो गोनफेराना ही है, तो इसको भी आप ज़रूर लेकर आएँ। और इसी के साथ दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है वो है Vinca का पौधा। Vinca में दोस्तों मेरे पास बहुत सारे कलर्स थे लास्ट ईयर और इस बार भी मैं ट्राई कर रहा हूँ मेरे से ज़्यादा से ज़्यादा कलर्स उगाए जाएँ। जितने भी कलेक्शन है मेरे पास Vinca के वो मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर। मैंने लास्ट ईयर के प्रिजर्व करके रखे हैं, पर मैं कुछ बीज भी खरीदूंगा, जैसे टैटू वैरायटीज़ होती हैं, बहुत ज़्यादा रेयर सीड्स जो होते हैं मैं वो खरीदूंगा जहाँ से भी मुझे मिले। वैसे गार्डन दोस्त की वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और इसके साथ ही दोस्तों कुछ ऐसी वैरायटीज़ होती हैं जो इनकी कटिंग से लगती हैं, वो अभी शायद यहाँ पे हमारे इंडिया में नहीं Available हैं, पर फिर भी जो Vinca का पौधा है आपको ज़रूर लगाना चाहिए। इसमें दोस्तों कुछ प्रॉब्लम नहीं होती, सिर्फ तभी होती है जब इस पर ज़्यादा बारिश का पानी पड़ जाए, तब फंगीसाइड स्प्रे कर दें, उसके साथ ये नॉर्मल हो जाता है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है Balsam. Balsam भी दोस्तों बहुत अच्छा पौधा है, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा जून जुलाई के महीने में आप इसको शेडी एरिया में ही रख लें, क्योंकि ज़्यादा धूप में ये पीला पड़ना शुरू हो जाता है, फूल इसके छोटे छोटे होकर आने शुरू हो जाते हैं और गिर जाते हैं। Balsam में दोस्तों डबल वैरायटीज़ भी आ जाती हैं, डबल पेपरमेंट इसकी वैरायटी आती है जिसपे आपको जो बाई कलर इसका जो फ्लावर दिखेगा बीच में लाइन स्ट्रिप्स होती हैं रेड और वाइट की या पिंक और वाइट की, वो भी मैंने बीज लगाए हुए हैं। और इनको दोस्तों लगाने के लिए आप कोई भी गमला चूज़ कर सकते हो। मैंने करीब दो पौधे एक पॉट में लगाए हुए हैं और बहुत बढ़िया तरीके से ये ग्रो होते रहते हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे इसके फूल आते हैं। तो Balsam का पौधा भी आप लगाइए, इसकी जो फ्लावरिंग है स्टेम के साथ साथ होती है। जितना बड़ा पौधा होगा उतनी ज़्यादा इसके चार चुफेरे बहुत अच्छे से जो फ्लावरिंग होती रहेगी। और इसके साथ ही हमारा जो नेक्स्ट वन प्लांट है इसका नाम है कोचिया। कोचिया में दोस्तों फूल तो नहीं आते खैर, पर इसकी आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा ग्रीनरी रहती है। अगर आप इसका एक पौधा भी लगा लेंगे और गर्मी में ग्रीनरी बहुत मुश्किल से देखने को मिलती है, तो आप इस पौधे को ज़रूर लगाइए। ये दूसरे पौधों की और ज़्यादा अच्छे से आप डे, डेकोर कर देता है। जैसे आप मान लीजिए आपने फूलों वाले पौधे लगाए हैं, उसमें दो चार पौधे ये लगे होंगे तो बहुत बढ़िया लगते हैं। ये बुश टाइप बन जाता है। और ऐसी जो दोस्तों बुश है, अगर आप बड़े गमले में लगाओगे और ज़्यादा बड़ी हो जाती है, और छोटे में लगाओगे कोचिया बुश ऐसी ही रहती है। तो इसके पौधे में आप देख सकते हो हम इसकी बॉल बना सकते हैं, इसकी प्रूनिंग कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसे पौधे ज़्यादा बढ़िया लगते हैं जिसमें पत्ते बहुत ज़्यादा ग्रीन आते हैं, डार्क ग्रीन रहते हैं। और सारा जो समर का सीज़न रहता है हमारा छः या पाँच महीने का, उसमें ये हरा ही रहता है और इसको सिर्फ पानी की कमी आप ना होने दें। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है कॉस्मॉस। कॉस्मॉस में भी दोस्तों बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। आप देख सकते हो मेरे पास इसके बहुत सारे फूल एक ही टाइम पे खिले हुए हैं। कॉस्मॉस में दोस्तों इस बार मैं दो वैरायटीज़ और लगाऊंगा, उसमें बड़े बड़े फूल आते हैं और पिंक, वाइन कलर और रेड कलर का आता है, वो थोड़े से अलग कलर होते हैं। और Imported Seeds इसके बहुत बढ़िया रहते हैं। ये कॉस्मॉस लेडी बर्ड है, ये सिर्फ दो या तीन दिन में मेरे यहाँ पे उग गए थे और बहुत अच्छी जर्मिनेशन उन्होंने की थी। आप देख सकते हो दोस्तों जो भी मैंने बीज लगाए हैं ना ही ज़्यादा इनकी हाइट है और फूल का नंबर है वो सबसे ज़्यादा है। और सबसे बड़ी बात है ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ धूप में भी अच्छे से चल रहे हैं। तो ऐसे ही पौधे आपको लगाने चाहिए। नर्सरी से अगर आप लेकर आएंगे या फिर बीज से उगाएंगे तो हमेशा गुड क्वालिटी के जो बीज हैं आप उगाएँ। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है पॉर्चुलाका। पॉर्चुलाका दोस्तों दो वैरायटी की पाई जाती है। एक होती है हमारे पास जो मॉसरोज जिसको हम देसी पॉर्चुलाका बोलते हैं, और एक होती है हाइब्रिड। दोनों अच्छी होती है, मुझे दोनों में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं रहती है। आप देख सकते हो ये वाला हाइब्रिड है, ये मैंने बीज से ग्रो किया है। दरअसल इसके जो बीज हैं आपको मिक्स में भी मिल जाएंगे, अलग अलग अगर आप कलर लगाना चाहोगे आपको बारह से तेरह वैरायटीज़ गार्डन दोस्त की वेबसाइट पे शायद मिल जाएंगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। और इसको दोस्तों फ्लावरिंग है थोड़ी सी ज़्यादा होती है अगर मैं बात करूँ देसी पॉर्चुलाका से। और इसमें जो आप देख सकते हो ट्रेलिंग करेक्टरिस्टिक होते हैं और साथ में इसका जो पौधा छोटा रहता है। तो पॉर्चुलाका का पौधा भी आपको ज़रूर लगाना चाहिए। और इसी के साथ दोस्तों यह है लिसियांथस का पौधा। लिसियांथस के दोस्तों बीज लगाने का टाइम अभी सही चल रहा है, आप अभी लगा लीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अदरवाइज़ आप इसके पौध है जो पौधे हैं या पौध है उसको आप लेकर आ सकते हैं नर्सरी से, जो आपको करीब पंद्रह से बीस रुपए की मिलेगी। थोड़ी सी महंगी ज़रूर होती है पर इसको लगाना दोस्तों बहुत बढ़िया रहेगा। आपको मैं ज़रूर बता दूँ, अगर आप ऐसा पौधा लेना चाहते हो जो परमानेंट हो और पूरी धूप झेल लेता है तो ज़रूर इस पौधे को लगाइए। मैंने देखा है कि ये इतना हार्डी प्लांट है जो लिसियांथस है, मुझे लगा था कि ये हार्डी नहीं होगा, इसको फंगस लगी ये वो चीज़ें इसके साथ ज़्यादा होंगी, पर ये बहुत ही हार्डी प्लांट निकला है। और मेरे पास लास्ट ईयर के पौधे भी अभी तक पड़े हैं, उनकी मैं अच्छे से प्रूनिंग करके देखभाल करूँगा, जिसके साथ ये आने वाली जो मई वाले हमारे दिन होंगे उसमें ये फ्लावरिंग करेंगे। मई के आसपास इन्होंने फूल दिए थे लास्ट ईयर भी, और बहुत अच्छे से इसके हम बीज भी लगा सकते हैं। बीज इनसे भी हम सेव कर सकते हैं। अगर आपने एक बार पौधे लगा ले, इससे आप बीज भी बहुत सारे इसके बना सकते हैं। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है सेलूशिया। सेलूशिया या कॉक्सकॉम, इसको दोस्तों आर्मर वैरायटी भी कहते हैं। और इसमें एक कट फ्लावर की वैरायटी आती है जिस जो मैं इस वक्त लगाऊंगा, मेरे पास इस बार इसके बीज आए हैं। और दोस्तों जो सेलूशिया का पौधा है, आप हमेशा देखें कि जो देसी वाला होता है उसमें पिंक कलर आपको ज़्यादा मिलेगा, पर आप अगर हाइब्रिड लगाएंगे तो आपको बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे। नर्सरी में भी हाइब्रिड जो पौधे हैं वो आप लेकर आ सकते हैं। इनमें दोस्तों ज़्यादा खास बात ये रहती है कि हम एक ही पॉट में तीन से चार पौधे लगा सकते हैं, कोई ज़्यादा इसमें बड़ा डिफरेंस नहीं रहता है। और इसमें जो फूल हैं बहुत अच्छे आते हैं, आप देख सकते हो बिल्कुल ऊपर से ये बॉल टाइप शेप कर लेता है और ना ही इतनी ज़्यादा इसकी बड़ी हाइट होती है। जो कट फ्लावर होता है दोस्तों उसकी हाइट ज़रूर होती है, पर उसका फूल इससे कई गुना ज़्यादा बड़ा रहता है। इस बार कट फ्लावर मैं लगा के देखूंगा, उसको हम पानी में भी रख सकते हैं, पर मैं उसको एज अ प्लांट ही ग्रो करके देखूंगा और उसके साथ हमें सपोर्ट भी देनी पड़ती है। सो यही थी दोस्तों वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा और अगर आपका कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट या फिर इसका पार्ट टू चाहते हैं, और भी बहुत सारे हमारे पास समर फ्लावरिंग Seeds होते हैं या प्लांट्स होते हैं जिनको आप लगा सकते हैं, तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो इनको दोस्तों सही समय लगाने का फरवरी एंड है, मैं आपको दोबारा से बता दूं। अगर आप बीज लेना चाहते हो अभी आप ले सकते हैं, गार्डन दोस्त की वेबसाइट से भी ले सकते हैं या फिर कोई भी आपको मन करे आप वहाँ से भी ले सकते हैं। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।